Hello and welcome to the IAS Akademia. आज है तारीख 23 जनवरी और शुरू करते हैं प्रीलिम्स स्पेसिफिक CURRENT AFFAIRS का न्यूज डिस्कशन। हमारी पहली न्यूज है चार्जशीट को लेकर। अभी चार्जशीट न्यूज में क्यों है? दरअसल सुप्रीम कोर्ट में एक पीआईएल दायर की गई थी जिसमें यह मांग की गई थी कि जैसे एफआईआर जो हम लॉन्च करते हैं, ठीक है, वो भी पुलिस को 24 घंटे के अंदर वेबसाइट पे डालना मैंडेटरी है। ठीक उसी प्रकार से जो चार्जशीट जो पुलिस दायर करती है उसे भी अब किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर या फिर स्टेट के वेबसाइट पर उसे अपलोड करना आवश्यक हो जाए ताकि एक ट्रांसपेरेंसी बनी रहे, लोगों को पता रहे कि इस पर्टिकुलर व्यक्ति के खिलाफ चार्जशीट दायर हुई है या इस धारा के ऊपर ये व्यक्ति अरेस्ट हुआ है, ताकि और ज्यादा ट्रांसपेरेंसी रहे। बट सुप्रीम कोर्ट ने इसको मना कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट का ऐसा मानना है कि आप एफआईआर पब्लिक डोमेन में रख सकते हो, बट आप चार्जशीट पब्लिक डोमेन में नहीं रख सकते हो, क्योंकि चार्जशीट अगर आप पब्लिक डोमेन में रखते हो तो इससे उस एक्यूज की, उस एक्यूज की फैमिली का जो फंडामेंटल राइट्स है वो वायलेट होता है। और चार्जशीट को पब्लिकली करने से जो सीआरपीसी का जो मेन प्रोविजंस होते हैं वो उसके मेन ऑब्जेक्टिव के अगेंस्ट होगा, तो इसीलिए चार्जशीट को पब्लिकली डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता। और फाइनली सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि स्टेट को या गवर्नमेंट को आप ओब्लाइज नहीं कर सकते, फोर्स नहीं कर सकते चार्जशीट को पब्लिकली डिस्क्लोज करने के लिए। बट हमें प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से ये जानना है कि आखिर चार्जशीट होती क्या है। देखिए, जब भी कोई क्राइम होता है तो आप अपने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन पे जाते हो, ठीक है। जब आप अपनी जो, जो क्राइम हुआ है आपके अगेंस्ट जो हुआ है या कहीं और कुछ हुआ है, तो अगर आप वो उसका रिपोर्ट आप करवाते हो तो अब उसे बोला जाता है F I R, first information report. इसके बाद में पुलिस क्या करती है, इन्वेस्टिगेट करती है या फिर अरेस्ट करती है। और जब अरेस्ट होने के बाद वो पुलिस क्या करती है, पूरा इन्वेस्टिगेशन होने के बाद विद इन 60 डेज उस एक्यूज के केस में चार्जशीट दायर करती है लोअर कोर्ट में, और विद इन 90 डेज ये चार्जशीट दायर करनी होती है कोर्ट ऑफ सेशन में। अब इस चार्जशीट में होता क्या है, इस चार्जशीट में होता है कि ये फॉर्मल पुलिस रिकॉर्ड होता है जिसमें उसका नाम होता है, ठीक है, कब वो कस्टडी में आता है, ठीक है, वो जो भी उसने अपराध किया है उसका नेचर क्या है, जो भी एक्यूज्ड है उसकी आइडेंटिटी क्या है, ठीक है। इसमें चार पार्ट्स में इंफॉर्मेशन दी जाती है कि एक तो एक्यूज के बारे में इंफॉर्मेशन और विटनेस, जो भी उस क्राइम के दौरान जो विटनेस हुए होंगे उनका रिकॉर्ड रहता है। उसके बाद में चार्जेस क्या है स्पेसिफिक, 420 है या 320 है, जो भी चार्जेस लगाए गए हैं उसका स्पेसिफिकेशन भी देना होता है। उसके बाद कुछ चार्जेस जो प्रेफर करने होंगे या और लगाए जा सकते हैं, और ट्रायल रिकॉर्ड दिया जाता है। तो ये सारी जो इन्फॉर्मेशन होती है वो चार्जशीट में दायर की जाती है। हमें प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से ये फैक्ट याद रखना है कि ये जो चार्जशीट होती है ये विद इन 60 डेज दायर करनी होती है लोअर कोर्ट में, और विद इन 90 डेज दायर करनी होती है कोर्ट ऑफ सेशन में। और ये जो डेट होती है ये जब वो एक्यूज अरेस्ट हुआ हो उससे, उसके, उसके बाद से दिन गिने जाते हैं 60 डेज और 90 डेज। अब ये जो चार्जशीट है, अगर मान लो पुलिस 90 डेज या 60 डेज के अंदर वो चार्जशीट दायर नहीं करती है तो उस एक्यूज व्यक्ति जो अरेस्ट किया गया है उसे डिफॉल्ट बेल मिल जाती है। पर अगर पुलिस टाइम से वो चार्जशीट दायर कर देती है तो ये जो डिफॉल्ट बेल है ये उसका राइट उसका लॉस कर जाता है, फिर उसको बेल के लिए अप्लाई करना पड़ता है और पूरी फॉर्मल प्रोसीजर स्टार्ट होती है। अब ये फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट एफआईआर से अलग होती है चार्जशीट, क्योंकि जो एफआईआर होती है वो कोर डॉक्यूमेंट होती है जिसमें जो क्राइम हुआ है उसका पूरा डिस्क्रिप्शन होता है एफआईआर में।
चार्जशीट में दरअसल एक या दो एफआईआर या फिर कुछ उसके भी ज्यादा का रेफरल होता है और एक बार चार्जशीट दायर हो जाती है उसके बाद में कोर्ट अपनी प्रोसिक्यूशन के प्रोसीडिंग है वो स्टार्ट कर देती है, क्योंकि बिना विदाउट चार्जशीट कोर्ट में किस बेसिस पे आर्ग्यूमेंट होगा, वकील किस बेसिस पे आर्ग्यूमेंट करेंगे। एफआईआर क्या होती है? फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, ठीक है। इसमें जो पुलिस को आप बताते हो पहली बार कि ये पर्टिकुलर इंसिडेंट हुआ है, ये पर्टिकुलर क्राइम हुआ है, तो जो इन्फॉर्मेशन का ब्यौरा आप देते हो पुलिस वालों को वो फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट होती है। और इसे फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट इसलिए कहा जाता है क्योंकि पुलिस को फर्स्ट टाइम इस पूरे क्राइम के बारे में पता चलता है, वो इन्फॉर्मेशन मिलती है। अगर मान लो पुलिस एफआईआर नहीं लेती है तब आप जुडिशियल मजिस्ट्रेट के पास जा सकते हो बताने के लिए कि ये पर्टिकुलर केस हुआ है और पुलिस एफआईआर नहीं लिख रही है, तो फिर जो जुडिशियल मजिस्ट्रेट होते हैं वो पुलिस को डायरेक्शन दे सकते हैं कि इस पे एफआईआर दर्ज कीजिए। और एक जीरो एफआईआर होती है। जीरो एफआईआर क्या होती है कि मान लो आपके साथ में कोई अपराध हुआ है पर आप किसी और पुलिस स्टेशन में अपनी एफआईआर दर्ज कराते हो तब उसे जीरो एफआईआर कहते हो, क्योंकि अब आप उस पर्टिकुलर जहाँ पे घटना हुई है वहां पर आप अवेलेबल नहीं हो, वहां पर आप कंप्लेंट दर्ज नहीं करा पा रहे हो। और ये जो जीरो एफआईआर का जो कॉन्सेप्ट आया था वो निर्भया रेप केस के बाद में आया था, क्योंकि बहुत सारे पुलिस स्टेशन में वो उस समय वो केस दर्ज करने से मना कर दिया था और ये कहना था कि ये जो इंसिडेंट है ये हमारे जुरिस्डिक्शन में नहीं आता है। अब चूंकि UPSC ने अपने क्वेश्चन का दायरा थोड़ा बढ़ा लिया है, पहले होता था कि कॉन्स्टिट्यूशन या फिर मोस्टली, अ, किसी पर्टिकुलर लॉ से ही क्वेश्चन आते थे, बट अब क्या हो रहा है UPSC ने अब थोड़ा सा जो डेली एडमिनिस्ट्रेशन का पार्ट है, जो डेली लॉ एंड ऑर्डर का पार्ट है, वहां से भी क्वेश्चन आने लग गए हैं। तो अब हमें थोड़ा सा डिटेल जानकारी होना चाहिए कि बेसिकली पुलिस फंक्शन कैसे करती है, एफआईआर क्या होती है, ठीक है, डिफॉल्ट बेल क्या होती है, उसके बाद में चार्जशीट क्या होती है, क्योंकि ये डेली जो टर्म्स होते हैं ना ये न्यूज में काफी बने रहते हैं, तो हमें इसके बारे में आइडिया होना चाहिए, क्योंकि UPSC अब इस पर भी क्वेश्चन पूछने लग गई है, तो हमें चार्जशीट के बारे में, एफआईआर के बारे में पता होना चाहिए। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज एबीसीडी कैंपेन को लेकर है। अभी एबीसीडी कैंपेन क्या है, देखिए इस एबीसीडी का मतलब यहाँ पर Akshay big campaign for document digitisation, ABCD campaign. इस एबीसीडी कैंपेन में होता क्या है बेसिकली कि जो ट्राइबल कम्युनिटी होती है या फिर जो भी रिमोट एरियाज में रहने वाले जो लोग होते हैं वहां पर आप कैंप लगाते हो और वहां पर जो ट्राइबल्स लोग या जनजातीय लोग या कुछ और भी जो लोग होते हैं उन्हें आप उनके बेसिक डॉक्यूमेंट्स प्रोवाइड करते हो। बेसिक डॉक्यूमेंट्स में क्या आता है, जैसे कि Aadhaar card, ration card, birth date certificate, election ID, bank account, health insurance, तो ये सब जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप उनको प्रोवाइड करते हो। और अभी न्यूज में इसलिए क्योंकि वायनाड जो है केरला का डिस्ट्रिक्ट, वो पहला डिस्ट्रिक्ट है इस देश का जो कि पंचायत लेवल पर जाके ये सारे जो डॉक्यूमेंट्स हैं ट्राइबल लोगों को प्रोवाइड कर रहा है। इससे पहले केरला का जो कोल्लम डिस्ट्रिक्ट है वो भी न्यूज में था। क्यों? क्योंकि ये कोल्लम डिस्ट्रिक्ट है वो पहला देश का ऐसा डिस्ट्रिक्ट है जो कि पूरी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनली एजुकेटेड डिस्ट्रिक्ट बन गया था, मतलब वहां के लोगों को कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में एजुकेशन दिया गया था। उसी प्रकार से केरला का जो वायनाड डिस्ट्रिक्ट है वहां की गवर्नमेंट ने ये किया है कि पंचायत लेवल पे जाके Akshay big campaign for document digitisation है, इस कैंपेन के तहत जो ट्राइबल लोगों को वहां पर इलेक्शन आईडी कार्ड बनवाए गए थे, उनके रेशन कार्ड बनवाए गए थे, उन्हें आधार कार्ड बनवा के दिया, हेल्थ इंश्योरेंस प्रोवाइड किया, बैंक अकाउंट खोल के दिए।
तो ये जो डोर स्टेप डिलीवरी है गवर्नेंस सर्विस की, वो प्रोवाइड की गई थी। अब वायनाड क्यों? देखिए वायनाड दरअसल जो फ्लड से बहुत ज्यादा जूझता है, ठीक है, दूसरे भी नेचुरल कैलामिटीज बहुत ज्यादा आती हैं, तो उससे हो क्या रहा था कि जो जनजातीय लोग होते हैं, जो ट्राइबल लोग होते हैं, उनके केस में क्या होता है कि वो फ्लड में या कुछ नेचुरल कैलामिटीज में उनके जो डॉक्यूमेंट्स होते हैं वो खो जाते हैं, मिसप्लेस हो जाते हैं। आपके घर में फ्लड आया हुआ तो आप अपनी जान बचाने के पहले देखते हो, बाद में आप कोई डॉक्यूमेंट लेते हो या कुछ और चीज लेते हो, ठीक है। पहली प्रायोरिटीज आपकी होती है कि आप अपनी जान बचाए, अपनी फैमिली वालों की जान बचाते हैं। इस पूरे घटनाक्रम में होता यह है कि फिर उनके जो डॉक्यूमेंट होते हैं वो खो जाते हैं, मिसप्लेस हो जाते हैं, तो उससे फिर क्या होता है कि आप गवर्नमेंट सर्विस को अवेल नहीं कर पाते, उसका बेनिफिट नहीं ले पाते। तो इसी समस्या को दूर करने के लिए एक तो वहाँ पर उनके घर जाकर आप उनको वो डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कीजिए और साथ ही साथ इन डॉक्यूमेंट्स को आप डिजी लॉकर पर भी खोल के सेव करके दीजिए, ताकि भविष्य में अगर वो खोते भी हैं डॉक्यूमेंट तो वो डिजिटली उस डॉक्यूमेंट को फिर से एक्सेस कर सकते हैं। तो ये पूरा कैंपेन है एबीसीडी कैंपेन। इसके लिए जितने भी डिपार्टमेंट होते हैं, PWD, collector office, revenue office, bank वाले, इलेक्शन वाले, ये सब एक ही रूप में एक जगह आकर ये जो पूरी सर्विस है वो ट्राइबल लोगों को प्रोवाइड करते हैं। तो इससे इन लोगों को दर दर भटकना नहीं पड़ता है कि इस ऑफिस में जाके इसका कागज पकड़ाओ, इस ऑफिस में जाके फिर वहाँ पर कागज दो, एप्लीकेशन मांगो, तो बहुत हैसल हो जाता है इनके लिए बेसिक डॉक्यूमेंट को हासिल करना। इसके अलावा इनकम सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जा रहा है, ओनरशिप सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है, एज सर्टिफिकेट प्रोवाइड किया जाता है, एप्लीकेशन फॉर न्यू पेंशन भी इसमें प्रोवाइड किया जाता है। तो बेसिकली हमें ये याद रखना है कि जो वायनाड डिस्ट्रिक्ट है वो देश का ऐसा पहला डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पर जो सरकार है वो उनके घर जाकर बेसिक डॉक्यूमेंट उनको प्रोवाइड कर रही है और साथ ही साथ उनके डॉक्यूमेंट को डिजिटली सिक्योर करके, डिजिटली सेव करके उन्हें दे रही है थ्रू डिजी डिजी लॉकर। और इस कैंपेन का नाम है Akshay big campaign for document digitisation. तो UPSC आपसे बेसिकली एबीसीडी कैंपेन को लेकर क्वेश्चन पूछ सकती है, या फिर आप अपने मेंस में इससे कैंपेन को आप गुड गवर्नेंस के इसमें रख सकते हो। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी को लेकर है। अभी एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी क्या है? ये एक रिजोल्यूशन है जो कि यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने इसे कंसेंसस का पास कर दिया है। अब एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी जो ये रिजोल्यूशन है ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इंडिया इसका को स्पॉन्सर है, क्योंकि इस रिजोल्यूशन को इंडिया ने ही सपोर्ट किया है, मतलब कई कंट्रीज के समूह ने मिलकर इस रिजोल्यूशन को पास करवाया है, तो इसलिए ये UPSC इस पर क्वेश्चन पूछ सकती है। अब इस रिजोल्यूशन का ऑब्जेक्टिव क्या है? तो इस एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी के थ्रू मेंबर स्टेट्स को ये बोला गया है कि आप राइट टू एजुकेशन को और ज्यादा स्ट्रेंथन कीजिए, ठीक है। एक क्वालिटी, एक्सेसिबल, अफोर्डेबल जो एजुकेशन है वो सबको प्रोवाइड की जानी चाहिए, तभी हम हमारी डेमोक्रेसी को और ज्यादा इनरिच कर सकते हैं। क्योंकि अगर आपके देश में डेमोक्रेसी है बट अगर आप अपने सिटीजन को एजुकेशन प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हो तो वो उस डेमोक्रेसी का पूरी तरीके से पार्टिसिपेट नहीं कर सकते।
इसके लिए जो मेंबर्स स्टेट है उन्हें बोला गया है कि आप इंटीग्रेट कीजिए एजुकेशन को डेमोक्रेसी के लिए, एक एजुकेशन स्टैंडर्ड सेट कीजिए, करिकुलम सेट कीजिए, ताकि एक डिजिटल डिवाइड जो हो रहा है हैव और हैव नॉट्स के बीच में उसको ब्रिज किया जा सके। क्योंकि जो एजुकेटेड लोग होते हैं वो डिजिटल टेक्नोलॉजी को इजीली एक्सेस कर पाते हैं, ठीक है, और जो एजुकेटेड नहीं होते हैं उनके लिए डिजिटल economy एक तरह से बंद है, तो इससे जो इनइक्वलिटी है वो और ज्यादा बढ़ती जाती है। तो ये एजुकेशन फॉर डेमोक्रेसी है, ये फोकस कर रही है डेमोक्रेटिक राइट्स पर और रिस्पॉन्सिबिलिटी पर, क्योंकि आप civic, political, social, economical, legal, cultural sphere of society में तभी पार्टिसिपेट कर सकते हो जब आपके पास में एक बेसिक एजुकेशन होगी, ठीक है। आपकी डेमोक्रेसी तभी इनरिच हो सकती है जब जो लोग होंगे वो पार्टिसिपेट करेंगे डेमोक्रेसी में। हाल ही में जो केरला का जो कोल्लम डिस्ट्रिक्ट है वो हमारे देश का पहला कॉन्स्टिट्यूशन लिटरेट डिस्ट्रिक्ट बना था। इसमें कॉन्स्टिट्यूशन को रिलेटेड आपको एजुकेशन दी गई थी कि हमारे देश में सेकुलरिज्म है, हमारे देश में आपको राइट टू वोट है, हमारे देश में डेमोक्रेसी है। तो बेसिक चीजें वहाँ के लोगों को बताई गई ताकि एक जागरूकता आए लोगों में, ठीक है। तो इस रिजोल्यूशन के बारे में UPSC पूछ सकती है क्योंकि इसमें जो इंडिया है इसका कोई स्पॉन्सर था, तो हो सकता है UPSC इस पर क्वेश्चन पूछ ले। अब चलते हैं आगे। हमारी अगली न्यूज केवड़ा ऑयल को लेकर है, जिसको हम केवड़ा तेल भी बोलते हैं। तो अभी न्यूज में इसलिए क्योंकि रिसेंटली इसकी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ गई है। तो इससे हुआ क्या है, जो उड़ीसा का जो गंजम डिस्ट्रिक्ट है वहाँ की जो फार्मर्स हैं, जो कोस्टल पॉकेट्स में जो फार्मर्स रहते हैं, ठीक है, उनकी इनकम बढ़ गई है। क्योंकि गंजम डिस्ट्रिक्ट के जो फार्मर्स होते हैं बेसिकली केवड़ा ऑयल बनाते हैं फॉर ईयर्स, क्योंकि वहाँ पर लेने वाले लोग जो हैं बहुत पहले से ही केवड़ा तेल, केवड़ा ऑयल को बना रहे हैं। तो हम केवड़ा ऑयल के बारे में जान लेते हैं। देखिए ये जो केवड़ा ऑयल है, गंजम केवड़ा ऑयल है, ये किससे बनता है? ये पाइन प्लांट से बनता है। ये जो आप देख पा रहे हो ये पाइन प्लांट है, ठीक है, और इसके ये फ्लावर्स होते हैं। तो इन फ्लावर्स को जब स्टीम डिस्टिल किया जाता है तो इससे एक ऑयल निकालते हैं, फिर उसी ऑयल का यूज किया जाता है फूड इंडस्ट्री में और कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में, तो कई जगह इस ऑयल का यूज किया जाता है। अब बेसिक फैक्ट ये है कि इसे जीआई टैग भी हासिल है, मतलब इस केवड़ा ऑयल को जीआई टैग हासिल है ताकि इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो सिक्योर रखा जा सके, इसके ट्रेड को प्रोटेक्ट किया जा सके। एक बेसिक फैक्ट ये है कि ये जो आप देख पा रहे हो फ्लावर्स, इसके कलर्स आपको अलग अलग दिख रहे हैं। तो ये जो कलरफुल जो पाइन होता है ये मेल पाइन होता है, ठीक है, इसी का मोस्टली यूज होता है ऑयल मेकिंग में। और ये जो ग्रीन पाइन होते हैं, ग्रीन फ्लावर, तो ये फीमेल पाइन होते हैं, जो के बाद में इसका कलर बदल कर ब्राउन हो जाता है। तो ये बेसिक फैक्ट हो गया केवड़ा ऑयल को लेकर। कभी UPSC पूछ सकती है क्योंकि अभी न्यूज में है, क्योंकि अब गवर्नमेंट क्या है और ज्यादा यहाँ पर फार्मर्स को ज्यादा ट्रेनिंग दे रही है, ठीक है, और इन्हें एम्पावर कर रही है, क्योंकि जो बिचौलिए हैं, जो मिडिल मैन है, उनको रिमूव कर रही है ताकि और ज्यादा इनकी जो इनकम है वो बढ़ाई जा सके। अब चलते हैं आगे। अब एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देख लेते हैं जो 2020 में UPSC ने प्रीलिम से पूछा था। Which one of the following phrases define the nature of the hundi generally referred to in the source of post Harsha period. तो बेसिकली क्वेश्चन में ये पूछा है कि हुंडी बेसिकली है क्या, ठीक है, जो पोस्ट हर्षा पीरियड में जिसका मेंशन था।
ऑप्शन क्या है इसका? An advisory issued by the kings to his subordinates, a diary to be maintained for daily accounts, a bill of exchange, an order from the feudal lords to his subordinates. तो दरअसल जो हुंडी का मतलब होता है वो बिल ऑफ एक्सचेंज है, क्योंकि हर्षा पीरियड में जो हुंडी का मतलब होता है जैसे आपको एक जगह से दूसरी जगह पैसे ट्रांसफर करने होते हैं या देना होते हैं तो आप उस हुंडी का यूज कर सकते हो, क्योंकि हुंडी एक टाइप का एक फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट था, एक क्रेडिट इंस्ट्रूमेंट था कि आपको अगर पैसे बोरो करने होते थे तो हुंडी दरअसल जारी किया जाता था जैसे बोरो मनी के रूप में, ताकि आप उसको बाद में रिपे कर सकते थे। तो ये हुंडी का मतलब है, as a bill of exchange की तरह इसका यूज होता था। इस वीडियो के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। ऐसे ही और CURRENT AFFAIRS के वीडियोस के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही है। Thank you, thank you very much.